जो ममता बनर्जी हैं वो आज हाईकोर्ट पहुंची।
क्या कोलकाता हाईकोर्ट में ममता बनर्जी की जीत होगी?
जो जज हैं कौशिक, उनके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं, तो इसको लेकर टीएमसी ने काफी सारे सवाल भी उठाए।
नंदीग्राम में हार को लेकर ममता बनर्जी आज कोलकाता हाईकोर्ट पहुंची थी। वहां पर जिस तरीके से आज सुनवाई हुई और उसके बाद उसमें क्या कुछ निकल करके आया है वो हम अपने सहयोगी ज्योति सिंह से जानेंगे। तो हमारे साथ हमारे सहयोगी ज्योति जुड़ चुकी है, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आज कोर्ट में क्या चहल पहल रही, इसको लेकर हम जरा समझते हैं। ज्योति, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आ, शुक्रिया। क्योंकि जिस तरह टीएमसी में आ, जो ममता बनर्जी हैं वो आज हाईकोर्ट पहुंची चुनाव परिणाम को लेकर, क्योंकि जिस तरीके से वो कह रही हैं कि मतगणना
nandigram की जो लड़ाई थी वो शुभेंदु अधिकारी बनाम ममता बनर्जी के बीच जो रस्साकस्सी हो रही है, आज कोर्ट में क्या कुछ हुआ वो जरा बताइए।
जी। कोर्ट में फिलहाल जो सुनवाई हो रही थी वो आज के लिए टल गई है और कहा जा रहा है कि अभी की सुनवाई, लेकिन इस बीच जो जज हैं कौशिक, उनके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं, तो इसको लेकर टीएमसी ने काफ़ी सारे सवाल भी उठाए हैं और कहा जा रहा है, मैं आपको बता देती हूँ कि किसने क्या कुछ कहा है जज को लेकर, क्योंकि एक तस्वीर भी शेयर की जा रही है जिसमें दो अलग-अलग तस्वीर हैं जिसपे सर्कल बना हुआ है, तो मैं उसको लेकर अपने दर्शकों को बता देती हूँ कि जो टीएमसी ने सिंगल बेंच जज कौशिक चंदा पर संदेह जताया, जिसमें राजेश बिंदल ने ममता बनर्जी की चुनावी याचिका पर सुनवाई के लिए नियुक्त किया, उस पर टीएमसी प्रवक्ता कुणाल घोष ने कहा है कि बंगाल बीजेपी नेतृत्व के साथ जस्टिस चंदा की तस्वीरें ट्वीट करते हुए कहा कि जो आज सिंगल बेंच पर जो कौशिक चंदा थे उन पर जो सुनवाई हुई, जो सुनवाई कर रहे थे इसको ले, इस मुद्दे को लेकर, तो उस पर टीएमसी ने संदेह जताया है। और जो कुणाल घोष हैं उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि न्यायपालिका के प्रति सम्मान के साथ न्यायमूर्ति कौशिक चंदा चंदा उन्हें नंदीग्राम केस की सुनवाई का जिम्मा सौंपा गया है। कुणाल घोष ने इस तस्वीर के साथ एक फोटो भी शेयर की है जिसमें कथित तौर पर जस्टिस कौशिक चंदा बीजेपी के बंगाल प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष के साथ मंच पर बैठे हैं।
नहीं, ये तो आरोप प्रत्यारोप का दौर चलता रहता है। जगदीप धनखड़ को लेकर लोग सवाल कर रहे हैं, वो कहते हुए नजर आते हैं, टीएमसी के लोग कहते हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में काम करती है, बहुत सारे सवाल उठते हैं।
हाँ। हम्म, हम्म,
लेकिन ममता बनर्जी की मैं आपसे समझना चाह रहा हूँ, सुबह से आपकी इस खबर पर नज़र थी, कीजिएगा, क्या कोलकाता हाईकोर्ट में ममता बनर्जी की जीत होगी?
हम्म, हम्म।
क्योंकि शुभेंदु अधिकारी की जो है वो परेशानी बढ़ी हुई है, संकट का बादल छाया हुआ है।
ये तो फिलहाल ये तो फिलहाल कहना मुश्किल है, लेकिन जिस तरह से जो ममता बनर्जी है वो इस बात के लिए संघर्ष कर रही है और जो खासकर जो वहाँ की जनता है बंगाल की, वो उनको काफ़ी पसंद कर रही है, क्योंकि जो ममता बनर्जी है वो हमेशा ही ज़मीनी स्तर के मुद्दे को उठाती रही हैं, तो हो सकता है इसमें ममता बनर्जी को बड़ी जीत हासिल हो सकती है।
बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए ज्योति।
लेकिन।
ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि देश विदेश से जुड़ी खबरें आप मिस ना करें, क्योंकि कोरोना काल में दो गज दूरी, मास्क है जरूरी। नमस्कार।